जय हिंद, जय भारत दोस्तों, आप सभी को दिवाली की शुभकामनाएं और उम्मीद है कि आप जो हमारी संस्कृति है उस हिसाब से दिवाली को मनाएंगे और इस खुशी के पर्व का जो है एंजॉय कर रहे होंगे। चाहे आप उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे होंगे, चाहे एनटीपीसी, चाहे किसी अन्य एग्ज़ाम के लिए, किसी से भी लड़ाई झगड़ा विवाद ये सब करने का प्रयास नहीं करिएगा, क्योंकि आवेश में आके आप ये सब काम तो कर जाते हैं, लेकिन बाद में जब आपका वेरिफिकेशन होना होता है तब आप भागे भागे फिरते हैं कि काश मैं उस समय झगड़ा नहीं किया होता, विवाद नहीं किया होता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता। उसके बाद हम बात करेंगे कि लखनऊ से क्या अपडेट है उत्तर प्रदेश पुलिस एग्ज़ाम को लेके। लेकिन उससे पहले दो चार मिनट मैं आपको ज्ञान की बातें सुनाना चाहूँगा, दो तीन मिनट। देखो, अधिकतर बच्चे किस में परेशान हैं, सबसे ज़्यादा वो किस में परेशान है, वैकेंसी कब आएगी, इसका लगभग दस पंद्रह वीडियो देखते हैं, इससे ज़्यादा ही वीडियो देखते हैं कि वैकेंसी कब आएगी, एग्जाम कब होगा, कम से कम पचास वीडियो देखते हैं, कम से कम पचास वीडियो देखते हैं। और ये कौन देखते हैं, असफल होने वाले लोग देखते हैं। रिजल्ट कब आएगा, कम से कम तीस वीडियो तो देख ही चुके होंगे। तो कुल मिला के लगभग सौ वीडियो ऐसा देख लेते हैं जिनका एग्जाम पे कोई बहुत फर्क उनके नहीं पड़ता है। फर्क पड़ता है, निगेटिव फर्क पड़ता है, क्योंकि वह कंटेंट पे फोकस ना करके वो किस पे फोकस करते हैं, वैकेंसी कब आएगी, एग्जाम कब होगा, रिजल्ट कब आएगा, और पूरा ध्यान उनका यहीं पर रहता है। उनका ध्यान इस पे रहता नहीं है कि जो ये सभी प्रोसेस हो रहे हैं, ये जो सभी प्रोसेस हो रहे हैं, अगर उस पे कोई प्रभाव डालेगा तो क्या डालेगा कि आप कैसे कंटेंट को पढ़ रहे हैं। लेकिन जब आपका ध्यान कहीं और रहेगा तो आप क्या है, अगर बहुत भी ठीक पढ़ने में रहेंगे तो बॉर्डर मतलब कट ऑफ के आसपास रहेंगे तो आपको डर लगा रहेगा कि क्या होगा भाई, क्या होगा भगवान जी, रिजल्ट क्या होगा। लेकिन मैं अगर बता दूं, अगर आप अपने अंदर सुधार कर लेते हैं, ठीक है, गलती आपकी भी नहीं है, ये जो यूट्यूबर्स हैं के क्या यूट्यूबर्स हैं, ठीक है, अब मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हूँ, नहीं तो अब तक मैं पचास शब्दों से सु, सुसज्जित शब्दों से उनको सुशोभित कर दिया होता, पचास शब्दों से, ठीक है। जो आ, मतलब ऐसे वीडियो दिन भर खाली हैं तो बच्चों का समय बर्बाद करने के लिए बनाते रहते हैं। अरे भाई तुम आ, अगर चाहते हो कि तुम्हारे चैनल पर व्यूज़ आए, लोग फॉलो करें, तो कंटेंट पे बनाओ ना भाई। लगातार किसी एक एग्ज़ाम को, एक सब्जेक्ट को कंटेंट पे वीडियो बनाओ ना, PDF बच्चों को दो ना, मैथ के क्वेश्चन, रीजनिंग के क्वेश्चन दो ना। तुम बस यही लेके क्यों आ जाते हो न्यूज़? ठीक है, न्यूज़ क्यों, बस न्यूज़ पे ही। अरे भाई न्यूज़ तो कैसे भी पता चल जाएगी, जब रिजल्ट आएगा सबको पता चल जाएगा, रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया, आधे घंटे के अंदर सबको पता चल जाएगा। ठीक है, अगर कोई हिमालय पर चला गया होगा या कोई चूहे के बिल में घुस गया होगा या कोई आ, मतलब सऊदी का टिकट करा के चला गया होगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, बाय the way result आता है, उसका सिलेक्शन हो जाता है, तो उसको भी फ़ोन हो जाएगा, अरे भाई तेरा रिजल्ट आ गया है, तू आ जा, वापस आ जा, फिजिकल देना है। तो जो चीज़ें आपको आधे घंटे के अंदर पता चल जाएंगी, आप उन्हीं पे फोकस करते हो कि वैकेंसी कब आएगा। वैकेंसी आते ही आपको एक दो दिन में पता चल जाएगा, कैसे भी कोई भी वैकेंसी रहे, अगर आप उस एग्ज़ाम का मतलब तैयारी कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो, लगातार बने हुए हो, तो अगर बाय the way बहुत गहरी निद्रा में हो तब भी आपको पता चल जाएगा एक दो दिन में। एग्ज़ाम आपको अधिक से अधिक दो से चार घंटे में, छः घंटे में पता चल जाएगा, दस घंटे में, यानी सेम डे पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम कब होगा। रिजल्ट, रिजल्ट तो आपको दो से मतलब एक से दो घंटे में पता चल जाएगा जैसे ही रिजल्ट आएगा। लेकिन कुछ यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो ऐसे मतलब अपनी बातों को बोल रहे हैं। कैसे बोल रहे हैं? मैं जैसे मान लो योगी जी ने बोला, चलो उस इंफॉर्मेशन को दे सकते थे कि योगी जी ने बोला है कि इस महीने के लास्ट तक जो है रिजल्ट का प्रयास है हमारा, अधिकारियों को आदेश दिया जाता है। लेकिन आप इस बात को ध्यान देना भूल गए कि महीने के अंतिम दिन दिवाली पड़ रही है। क्या महीने के अंतिम दिन दिवाली पड़ रही है? अब कोई बेवकूफ़ मतलब कोई वैसा ही रहेगा जो इन चीज़ों को ध्यान नहीं देगा कि सरकार का काम क्या होता है, मैक्सिमम प्रजा को सुखी देखना। क्या सरकार का यही काम होता है, मैक्सिमम प्रजा जो है हमारी खुश रहे। तो अगर आप दिवाली के जस्ट मान लो दो दिन तीन दिन पहले रिजल्ट देते हो तो 50 लाख लोगों में से सिलेक्शन कितना का होगा? फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा एक लाख अस्सी हज़ार का। लेकिन जो लड़का बॉर्डर पे मेरिट पर रहेगा, एक लाख मान लो पचास लाख में से एक लाख, लेकिन इसमें से पढ़ने वाले अधिक से अधिक मान लिया जाए आपके पाँच से सात लाख पढ़ने वाले में मान लिया जाए तो कम से कम एक लाख मान लो लोगों का सिलेक्शन भी हो जाए तो कितने चार पाँच लाख लोगों का परिवार दुख दुखी होगा कि नहीं होगा बताओ? क्या एक ये एक छोटा नंबर होगा, चार पाँच लाख लोगों का परिवार दुखी होगा? नहीं मेरे भाई।
यह एक बहुत बड़ा नंबर होगा। चार पाँच लाख लोगों का परिवार दुखी होना बहुत बड़ा नंबर होगा। और कोई भी सरकार या कोई भी व्यक्ति जो अ, मतलब सर्वहित की अ, सर्व सुख सब सबका हित और सबका सुख सोचेगा, मुझे किसी भी तरह से नहीं लगता है कि दिवाली एक मतलब बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है मेरे दोस्त, बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है। अगर आप इसको इंजॉय कर रहे होंगे, इसको समझ रहे होंगे, ठीक है, और आप बस इन चूतियों के चक्कर में पड़े होंगे जो लगातार बस यही रोज कह रहे हैं कि कल रिजल्ट आ जाएगा। मैं बोलना नहीं चाहता था लेकिन निकल गया, सॉरी उसके लिए, ठीक है। तो इनके चक्कर में पड़े होगे तो दिन भर में दस वीडियो देखते जाओ, आठ वीडियो देखते जाओ, आज आ जाएगा रिजल्ट, आज आ जाएगा रिजल्ट। अरे भाई जब आना होगा आ जाएगा रिजल्ट, तुमको एक घंटे के अंदर पता चल जाएगा। या तो तुम, मैं यही कहूँगा, अगला कोई एग्जाम का तैयारी कर रहे हो तो पूरा फोकस उसी पर करो। और तुम अगर सिर्फ अपना मान रहे हो कि यूपी पुलिस कांस्टेबल मेरा अंतिम है, तो सुबह मस्त दौड़ो, शाम को मस्त दौड़ो, खा पी के एकदम इतना मौज में रहो, वेब सीरीज देखो, उसके बाद मूवी देखो, ठीक है, फिर और क्या कर सकते हो, जो मतलब जो भी तरीका हो सकता है एंजॉय करने का। दिवाली है, दशहरा है, सब त्योहार तुमको मिलना, एंजॉय कर लो। फिर आ जाओगे तो गश्त करो, ये करो, ठीक है, फिर तड़पोगे कि छुट्टी मिल जाए, ठीक है, तड़प आएगी बाहर कि परिवार से मिलने जाना है, ठीक है। तो जब तक हो मैं यही कहूँगा एंजॉय कर लो, ठीक है। बाकी रिजल्ट आपका बेस करता है कि आपने इधर फोकस किया है कि इधर फोकस किया है। इधर फोकस करोगे तो आज तुम खुशियां मना रहे होगे। मैं बता रहा हूं, जो बच्चा इधर फोकस किया होगा उसका 230, 240 के करीब, 220 के पार, 210 के पार होगा और वो मस्त खुशियां मना रहा होगा कि उसका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जो इस पे ज़्यादा फोकस किए होंगे वो ना घर के होंगे ना घाट के, अधिकतर जो है आपका बॉर्डर लाइन पे होंगे, तो सोच रहे होंगे मेरा क्या होगा, और रिजल्ट आ जाता तो पता चल जाता। तुम्हारा कुछ नहीं होगा, क्योंकि तुमने जैसे कर्म किए हैं वही फल तुमके प्राप्त हो रहे हैं। न तुम कोई त्यौहार मना पाओगे ना कुछ मना पाओगे, क्योंकि तुमने अपनी शक्ति, अपनी एनर्जी को इधर खर्च कर दिया है। अब लास्ट में आज चलो बता देता हूँ क्या न्यूज़ है। ऐसा कोई न्यूज़ नहीं है, मेरा जहाँ तक दिल कहता था, ठीक है, कि आपका रिजल्ट जब 25-26 तारीख तक नहीं आया रिजल्ट, तभी मुझे लगने लगा था कि बहुत कम चांस है कि दिवाली पे प्रजा को जो है दुखी किया जाए। नवंबर में मुझे पूरा चांस लगता है जब भी रिजल्ट आ जाए। मैं ज़्यादा इस पे वीडियोस नहीं बनाऊंगा, एक दिन तब मैं वीडियो बनाऊंगा जब रिजल्ट आएगा। और आज मैं आपको आगाह करने के लिए, दिवाली को एंजॉय करने के लिए, दिवाली की शुभकामनाएं देने के लिए ये वीडियो बनाया। कैसे आप अगर इन नकारात्मक लोगों से नहीं बचेंगे, आप जिस भी यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हो, चाहे जो भी यूट्यूब चैनल हो, कोई भी, ठीक है, उसका आप बायोडाटा निकालो कि वो कंटेंट पे कितने वीडियो डालता है और फालतू न्यूज पे कितने वीडियो डालता है, न्यूज पे कितने वीडियो डालता है बेवकूफ़ आदमी हो, और कंटेंट पे कितना वीडियो डालता है, ठीक है। क्योंकि न्यूज दस दिन से सब बोल रहे हैं कल आएगा रिजल्ट, आ जाएगा रिजल्ट, कल आएगा रिजल्ट, आ जाएगा। क्या क्या मतलब तेरे न्यूज का? हाँ, क्या करें तेरे न्यूज का? ठीक है, बताओ क्या किया जाए तेरे न्यूज का? जब तुझे पता नहीं है तो क्यों तुम कह रहा है कि कल आएगा रिजल्ट, आ जाएगा रिजल्ट? चुपचाप बैठा रहा ना, शांति से बैठ जा। क्यों नहीं, क्यों मुंह खोल रहा है यूट्यूब पे आके? लेकिन नहीं करेंगे ना ये, क्योंकि ये फालतू के आदमी हैं, इनके पास टाइम भरपूर है, ठीक है, उस टाइप के आदमी हैं। तो मैं यही कहूँगा तुमको आकलन करना होगा। अगर तुम अपना भविष्य अच्छा देखना चाहते हो कि कंटेंट पे कौन ज़्यादा वीडियो डालता है और न्यूज़ पे कौन, और तुमको कंटेंट एग्ज़ाम निकलवाएगा कि न्यूज़ एग्ज़ाम निकलवाएगा। अगर तुम न्यूज़ देखते रहोगे तो देखते रहो, अपनी ऐसी की तैसी करते रहो, लंका लगाते रहो, ठीक है। तुम्हारा भाग्य जो है, कहा गया है आदमी अपने भाग्य का निर्माता स्वयं होता है। अगर नहीं बदलोगे अपने आप को तो ऐसे ही दुखी रहोगे, चाहे दिवाली रहे, दशहरा रहे, कुछ भी रहे। खुशियाँ जो है आने का रास्ता जो है आप खुद बना सकते हो, बाकी मर्जी आपकी है। मेरे तरफ से लास्ट में यही कहूँगा, अगेन आपको और आपके परिवार को हैप्पी दिवाली। किसी से लड़ाई झगड़ा विवाद करने का प्रयास नहीं करिएगा, समाज में शांति व्यवस्था बनाए रखिएगा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।